प्यारे विद्यार्थियों, अर्धवार्षिक परीक्षा 2022-23 का रामनगर नैनीताल में ये पेपर हुआ है विज्ञान का। तो चलिए इसके देखते हैं सॉल्यूशन को। एक स्टूडेंट ने भेजा है इसको, और आप भी अपना चाहें तो पेपर को पीडीएफ फॉर्म में भेज सकते हैं। पीडीएफ बना करके आप जो है बिल्कुल साफ साफ भेज सकते हैं हमारे पास में, बिल्कुल साफ होना चाहिए। या फिर आप फोटो भी अगर भेजते हो तो फोटो भी आपका साफ ही होना चाहिए और एक एक पेज बिल्कुल साफ होना चाहिए। ठीक है, देख रहे हो आप कितना अच्छा पेपर भेजा गया है, आप अच्छी तरह से जानते हो, तो पेपर अपना साफ भेजा करो। आप लोग जब पेपर भेजते हो तो मैक्सिमम पेपर तो मैं इसलिए नहीं डालता हूँ, आपके पेपर होने के बावजूद नहीं डालता हूँ, क्योंकि वो साफ नहीं होते हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट है हमेशा साफ पे ध्यान दो, साफ आपको हर पेज साफ भेजना है और पूरा पेज भेजना है, कटा हुआ नहीं होना चाहिए। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे जो रामनगर नैनीताल का जो पेपर है, इसका पहला प्रश्न जो पूछा गया है, उदासीन विलयन का पीएच मान, न्यूट्रल जो सॉल्यूशन होता है उसका पीएच मान कितना होता है, तो पीएच मान उसका होता है आपका सात। तो यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर टू है ये करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से या निम्न में से कौन सा उभयधर्मी ऑक्साइड है? अब उभयधर्मी ऑक्साइड क्या होते हैं? तो वो ऑक्साइड्स जो अम्लीय और क्षारीय प्रकृति दोनों ही प्रकट करते हैं। तो हमारा एल्यूमिनियम ऑक्साइड हो जाएगा, तो यहाँ पे A L two O three जो है फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसमें दोनों कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं। ठीक है, एम्फियोरेटिक ऑक्साइड जो होता है, जिसमें क्या होता है आपका एसिड और बेसिस दोनों ही जो है उसके अंदर लक्षण होते हैं, उसकी तरह एक्ट कर सकता है। और पादपों में एब्सेसिक अम्ल का मुख्य कार्य है, तो the function of abscisic acid in the plant, तो इसका जो फंक्शन है टू इनहिबिट ग्रोथ, यानी कि वृद्धि को रोकने का काम करता है। अब वृद्धि को क्यों रोकता है, तो इसका रीजन ये है कि ये जो रोकता है तो बीज में जो है प्रोटीन की मात्रा बढ़ती है। अगर वृद्धि होती रहेगी तो पेड़ तो बढ़ते ही रहेंगे, बाकी फल फ्रूट तो बढ़ेंगे नहीं। तो क्या करता है ये उन वृद्धि को कंट्रोल करता है जो पेड़ की है, लेकिन जो फल फ्रूट है उनके बीज के अंदर जो प्रोटीन की मात्रा है उसको बढ़ाने का काम करता है। तो वृद्धि रोकेगा तो जो प्रोटीन बढ़ने का काम कर रहे थे अब वो बीजों में जाएंगे। ठीक है, अगला क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला जो क्वेश्चन है, किसी उत्तल लेंस की फोकस दूरी 25 सेंटीमीटर है तो इसकी क्षमता क्या होगी? तो देखो आपका जो लेंस की पावर जो होती है उसका फॉर्मूला आप अच्छी तरह से जानते हो कि वन बाई एफ होता है। ठीक है, और ये भी मीटर में होता है, ध्यान रखना है। तो यहाँ पे आपको दिया है फोकस दूरी एफ दिया गया है, यानी कि आपको क्वेश्चन में दिया गया है एफ बराबर ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर। ठीक है, अब आपको एफ बराबर ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर जब दिया गया है तो हम क्या करेंगे, पी निकाल लेते हैं। हमसे क्या पूछा है, पावर पूछा है, तो पी इक्वल्स टू क्या हो जाएगा वन अपॉन में ट्वेंटी फाइव। अब ये ट्वेंटी फाइव जो है सेंटीमीटर में है और मैं कह रहा हूँ फॉर्मूला जो होता है वो मीटर में होता है, ये ध्यान रखना कि क्या होता है फॉर्मूला हमारा मीटर में होता है, यूनिट क्या होती है इसकी डायप्टर। तो यहाँ पे एफ जो है सेंटीमीटर में है, तो मैं इस एफ को जो है मीटर में कन्वर्ट करूंगा, तो यहाँ पर 25 को 100 से डिवाइड कर दूंगा तो ये मीटर में कन्वर्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे एफ आ जाएगा पॉइंट टू फाइव। ठीक है, तो यानी कि मेरे को P equals to one upon में पॉइंट टू फाइव लिखना होगा। अब इसको डिवाइड करूंगा पॉइंट टू फाइव से एक को, तो आप जानते हो ये डिवाइड होने के बाद क्या आ जाएगा, चार आ जाएगा, क्योंकि ये पॉइंट हटाऊंगा तो ऊपर क्या हो जाएगा, सौ हो जाएगा, सौ को पच्चीस से डिवाइड करोगे तो चार हो जाएगा, ये तो पता है ना। पॉइंट हटाऊंगा यहाँ पे तो ऊपर हो जाएगा दो जीरो लग जाएगा, क्योंकि यहाँ पे दो, अब पॉइंट के बाद दो संख्याएँ हैं तो ऊपर दो अगर पॉइंट हटाते हैं हम नीचे वाले का तो ऊपर जितनी संख्याएँ नीचे होती हैं और जितने के बाद में पॉइंट होता है उतने ही जीरो ऊपर वाले में लग जाते हैं। और यहाँ पे हो जाएगा पच्चीस, पच्चीस से काटोगे इसको पच्चीस चौको सौ, तो चार डायप्टर जो है इसका आंसर होगा। तो सेकंड ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। यहाँ पे पूछा गया है आपसे विद्युत धारा का मात्रक, यानी कि यूनिट ऑफ इलेक्ट्रिक करंट। अरे सबको पता है भैया एम्पियर होता है, किसको बोलने की जरूरत है। तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर थर्ड जो है करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुंकेसर में संग्रहित होते हैं, anther contains, anther always contains pollen, polar नहीं पोलेन, पोलेन और ई एन आना चाहिए, पोलेन, पोलेन ग्रेन्स, ठीक है, पोलेन ग्रेन्स यानी परागकण, ठीक है। तो यहाँ पे परागकण जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। क्योंकि ये हाफ ईयरली पेपर है तो इसमें प्रिंटिंग मिस्टेक देखी जाती है। मैंने हजारों पेपर सॉल्व किए हैं, हजारों से ज़्यादा मैं लाखों भी बोल सकता हूँ, तो उनमें मिस्टेक्स आती है केवल हाफ ईयरली एग्जाम पेपर में, ठीक है। ईयरली एग्जाम पेपर में एक भी मिस्टेक आपको देखने को नहीं मिलती, बहुत ही रेयर होता है जो पाँच छः सालों में किसी बोर्ड में एक बार रिपीट हो जाए, क्योंकि जब ईयरली एग्जाम पेपर बनते हैं तो उनको बस कई टीचरों के हाथों से चेक करने के बाद में ही गुजारा जाता है आपके पास, ठीक है। अगला जो क्वेश्चन है, ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक सूत्र और नाम आपको बताना है। तो ब्लीचिंग पाउडर का जो रासायनिक सूत्र हो जाएगा वो आपको सभी को पता होगा, C A O C L two होता है। क्या होता है bleaching powder? C A O C L two. अब इसको हम बोलते क्या है, तो इसको बोलते हैं हम कैल्शियम हाइपोक्लोराइट। क्या बोलते हैं? कैल्शियम हाइपोक्लोराइट। और इसका साधारण नाम क्या है? इसका साधारण नाम ब्लीचिंग पाउडर है, आप अच्छी तरह से जानते हैं। इसमें क्या है, सूत्र भी पूछा है, रासायनिक नाम, तो मैंने बताया रासायनिक नाम क्या होता है, सूत्र मैंने यहाँ पे लिख दिया सोडियम हाइपोक्लोराइट, ठीक है, सॉरी कैल्शियम हाइपोक्लोराइट, ठीक है, सी है तो कैल्शियम हाइपोक्लोराइट। नेक्स्ट जो है, दो धातुओं के नाम बताइए जो प्रकृति में मुक्त अवस्था में पाई जाती हैं। तो प्रकृति में दो धातुएँ जो हैं, एक तो है आपका सोना, सोने वाला, सो, सो मत जाना, वो वाला सोना नहीं है, सोना है ये, और एक प्लेटिनम, ठीक है। तो जिसको हम सिंबलिक, सिंबलिक फॉर्म में लिखते हैं तो ए यू लिखते हैं गोल्ड को, और प्लेटिनम को पीटी लिख देते हैं, ठीक है। तो ये दो हैं हमारे मुक्त अवस्था में पाई जाती हैं। अगला जो क्वेश्चन है, स्नेल का अपवर्तन का नियम लिखना है आपको। तो स्नेल के अपवर्तन के नियम के अनुसार आपतित किरण, अपवर्तित किरण और आपतन अभिलंब जो है एक ही बिंदु पर जो है एक ही तल में होते हैं, है ना। आपका जो है आपतित किरण, एक तो जैसे यहाँ पे आपका ये, ये कोई सरफेस है, ठीक है, और यहाँ पर जो है किरण आ रही है। देखो मैं आपको ड्रॉ करके थोड़ा सा समझा देता हूँ, जब दो चार मिनट आपको दे ही रहा हूँ तो कंप्लीट ही कर दूँ। देखो।
यहाँ पर जो है सपोज करो कि ये आपका कोई सरफेस है, है? और यहाँ पर कोई जो है आपकी आपतित किरण आ रही है, यहाँ से ये ऐसे इस तरह से ये किरण आ रही है, ठीक है, इस तरह से आ रही है। तो इसको अगर हम किरण को आगे बढ़ाते हैं, इस पर पड़ती है तो इस पर आके ये पड़ी, अब इस पर पड़ी तो ये जो है यहाँ से परावर्तित हो जाएगी। तो ये परावर्तित होके किधर जाती है, तो ये परावर्तित होके जो है आपकी उल्टी जाएगी, इस तरह से चली जाएगी। यानी कि अगर मैं इसको आगे बढ़ाऊँ तो कुछ इस तरह का आपको जो है ये इसका परावर्तन देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इस तरह से आएगी और इस तरह से निकल जाएगी। और इसका जो अभिलंब यानी वे इस जो आपने लाइन खींची है, जो ये वाली हमारी लाइन है, ये वाली सीधी लाइन है, इस पर जो 90 डिग्री वाली जो होती है, जिसको हम अभिलंब बोलते हैं, ये 90 डिग्री बनाते हुए इसी तल पे जहाँ पे ये पॉइंट आया यहीं पर ही जो है मिलेंगे। यानी कि यहाँ पे सीधा सीधा बोला गया कि ये जो आपतित किरण है, आपतित किरण, परावर्तित किरण और अभिलंब जो है एक ही तल में एक ही बिंदु पर जो है मिलते हैं या जो है होते हैं, ठीक है। तो यही जो है स्नेल का नियम है। बस इतना लिख दोगे तो आपको एक नंबर जो है मिल जाएगा। ये डायग्राम बना दोगे तो और अच्छी बात है, सोने पे सुहागा बोलते हैं इसको। तो डायग्राम का बहुत विशेष महत्व होता है। आप लोग क्या सोचते हो डायग्राम का कुछ भी नहीं होता, अगर डायग्राम लिख दिया तो एग्जामिनर पढ़ता तक नहीं है आपके आंसर्स को। तो आपको समझना चाहिए कि डायग्राम अपने आप में खुद ही एक छाप है, ब्रांड है डायग्राम आपके एग्जाम पेपर का, ठीक है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला जो क्वेश्चन है इसमें आपसे क्या बोला गया है, ध्यान दीजिए, जो कि आपका बोला क्या गया है यहाँ पे बोला, अच्छा इसका एक फॉर्मूला भी होता है, म्यू इक्वल्स टू हम क्या लिखते हैं, साइन आर अपॉन में साइन आई, ठीक है। तो ये हमारा जो है ये भी आपका जिसको हम बोलते हैं स्नेल्स लॉ, ठीक है। स्नेल का अपवर्तन का नियम जो है, ये आप इस ये फॉर्मूला भी लिखते हो ना तो मेरे हिसाब से एग्जामिनर आपका एक मार्क्स भी नहीं काटता। इसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पर जो है आपसे पूछा गया है 12 वोल्ट विभवांतर के दो बिंदुओं के बीच दो कूलम्ब, सी से कूलम्ब है, कूलम्ब आवेश, आवेश मतलब चार्ज को ले जाने में कितना व्यय कार्य किया जाता है। यानी कार्य मतलब आपको क्या होता है, वर्क, वर्क निकालना है। वर्क का फॉर्मूला अगर मैं यहाँ पे वोल्ट और कूलम की बात करूँ तो हमारे पास जो वर्क का फॉर्मूला होता है वो होता है, वर्क अगर मैं निकालूं तो W इक्वल्स टू होता है आपका Q into V. अब Q क्या है, Q मैंने बताया आवेश को बोलते हैं, Q क्या होता है, चार्ज होता है, चार्ज को हिंदी में आवेश बोलते हैं, ठीक है। यहाँ पे चार्ज लिखा है तो Q जो है चार्ज डिनोट करता है। इसके बाद में आपको निकालना क्या है, और पोटेंशियल डिफरेंस, जिसको हम पोटेंशियल डिफरेंस को V में डिनोट करते हैं, ठीक है। तो हमारे पास पोटेंशियल डिफरेंस जो आपका विभवांतर जिसको बोलते हैं, विभवांतर जो है V से डिनोट होता है। तो आप देखो W निकाल दूंगा अब आसानी से, W equals to Q, Q मेरे को दिया है दो कूलम, तो टू कूलम इंटू आपका क्या है V, V मेरे को कितना दिया गया है बारह वोल्ट, तो मैं बारह लिख देता हूँ, बारह वोल्ट, ठीक है। अब दोनों का यूनिट अलग अलग है इसलिए मैंने यूनिट लिख दिया, आप चाहो तो दो इंटू बारह भी लिख सकते हो, बस आपको याद होना चाहिए कि ये बनेगा क्या।
तो बारह दूनी चौबीस, चौबीस और कूलम और वोल्ट जब मल्टीप्लाई होते हैं तो यूनिट चेंज होकर के जूल में कन्वर्ट हो जाती है। तो 24 जूल जो है वर्क डन कितना हो गया, 24 जूल हो गया, ये आंसर हो गया। यही बस हमें निकालना था, दो लाइन का आंसर है, आप देख सकते हो। मानव के लिए पोषण क्यों जरूरी है? भैया पोषण तो आप जानते हो, आप अपने अपने मर्जी से लिख सकते थे, भले ही मैं बता देता हूँ। देखो पोषक तत्व जो है हमें ऊर्जा प्रदान करते हैं, मांस में मांसपेशियों के निर्माण में सहायता करते हैं, रोगों को ठीक करने में सहायता करता है पोषण। उसके अलावा जो है आवश्यक खनिजों को पूरा करने के लिए, हमारे शरीर की विभिन्न जो है आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए और हमारे शरीर को सुचारू रूप से कार्य करने के लिए पोषण आवश्यक है। आप अपने शब्दों में लिख सकते थे। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं। तेल व वसा युक्त खाद्य पदार्थों को नाइट्रोजन से प्रभावित क्यों किया जाता है? तो आप अच्छी तरह से जानते हो, जितने भी तेल और वसा युक्त जो आपके पदार्थ होते हैं तो इनको जो है हम आपका वायुरोधी बर्तनों में जो है इसलिए जो है यानी कि वायुरोधी का मतलब जो है आपका जो है नाइट्रोजन से प्रभावित करते हैं। तो नाइट्रोजन से प्रभावित इसलिए करते हैं कि इसमें जो है उपचयन की गति धीमी हो जाती है। क्या हो जाती है? उपचयन की गति धीमी हो जाती है, ठीक है, उपचयन धीमा हो जाता है, ठीक है। तो उपचयन धीमा हो जाएगा तो जो है लंबे समय तक वो रह सकती है नाइट्रोजन से, हम इसीलिए उसको नाइट्रोकृत करते हैं, ठीक है, जो उसका उपचयन ना हो सके जल्दी से। अगले क्वेश्चन की बात करें, अगले क्वेश्चन में देखिए धातु और अधातु में आपको अंतर बताना है, वो भी दो ही अंतर बताने हैं। देखो धातुएँ जो है क्षारीय ऑक्साइड बनाती हैं, धातु की पहले बात करता हूँ। धातु में क्या होता है, ये क्षारीय ऑक्साइड बनाती हैं। क्या बनाती हैं? क्षारीय ऑक्साइड बनाती हैं। इसके अलावा जो आपका धातु है ये कैसा होता है, तो ये ऊष्मा और विद्युत की सुचालक होती हैं, ठीक है, ये सुचालक होती हैं, ये सुचालक हो गई। और उसके अलावा जो धातु में और क्या मैं दो पूछे हैं, मैं तीसरा बता दूंगा। धातु दो हमेशा सॉलिड होती हैं, ठोस होती हैं, ये ठोस भी होती हैं। उसके अलावा और क्या बता सकता हूँ, और जो है ये आपका धातुएं जो है ना आपकी अम्ल से क्रिया कर क्रिया करके जो है हाइड्रोजन गैस देती हैं। तो ये हो गया आपका धातु में इतने सारे मैंने आपको बता दिए। अधातु में क्या होता है, तो अधातु की प्रकृति जो होती है वो कैसी होती है, जो धातु है ना ये कौन सी ऑक्साइड बनाती हैं, तो ये अम्लीय ऑक्साइड बनाती हैं। कौन सी? अम्लीय ऑक्साइड बनाती हैं, और साथ ही साथ उदासीन भी बना देती हैं, ठीक है, दोनों बना सकती हैं, अम्लीय और उदासीन। ये केवल आपका क्षारीय बनाएगा। अधातु में और क्या हो सकता है, तो अधारु अधातुएं जो है ना ये सुचालक नहीं होती, कुचालक होती हैं, कुचालक। और उसके अलावा क्या है इसमें, तो इसमें जो है हम कह सकते हैं ये जो है हाइड्रोजन बैक्स हाइड्रोजन गैस मुक्त नहीं करती, ठीक है, ये एच टू मुक्त नहीं करती। साथ ही साथ जो है ये अब ठोस की बात करें तो ये ठोस भी हो सकती है, ठोस भी हो सकती है और द्रव भी हो सकती है और गैस भी हो सकती है, ठीक है। तो ये सारे अवस्थाओं में मिल सकती है। अगला जो हम बात करें CO2 और CH4 के इलेक्ट्रॉनिक बिंदु संरचना आपको बनानी है। बहुत सिंपल सा है, जब आपको कार्बन के साथ में जब ऑक्सीजन को हम लगाते हैं तो ये जब ऑक्सीजन लगता है तो डबल बॉन्ड बन जाता है। तो मैं कार्बन डाइऑक्साइड CO2 को लिखना चाहूँ इसके स्ट्रक्चर के रूप में तो कार्बन और कार्बन के साथ में दो ऑक्सीजन है तो डबल बॉन्ड के साथ ऑक्सीजन एक लगा दो इधर और एक लगा दो इधर, बस इसका कंप्लीट हो गया, ठीक है। इस तरह से आप लिख दो, या फिर आप इस तरह से लिख सकते हो सी फिर डबल बॉन्ड और इधर भी डबल बॉन्ड ऑक्सीजन। आप दोनों में से कोई भी बनाओ, ऊपर वाला बना दो ये वाला भी सही है, या नीचे वाला ये वाला बनाओ ये वाला भी सही है। इसके बाद हम बात करें सी एच फोर का, तो इसमें सी के साथ में कार्बन के साथ में इसके चार जो है हाइड्रोजन है, तो कार्बन के साथ हमेशा जो है आपको पूरा करना पड़ता है इसके चारों को तरफ को। जब यहाँ पे डबल डबल है तो चार हो गए, यहाँ पे भी देखो आप चार डंडियाँ खींच दी तो यहाँ पे सभी जगह हाइड्रोजन लग जाएगा। बस ये सिंपल सा स्ट्रक्चर बनाना था आपको, कुछ भी नहीं करना इसमें। अगला जो है यहाँ पर एच लिख देना सामने, मैं तो इधर नहीं लिखा, ये ऐसे एच लिख, ठीक है, सबका एच जो है पूंछ पे ही आएगा। इसके बाद जो नेक्स्ट है, खुले तथा बंद रंध्रों का नामांकित चित्र आपको बनाना है। तो देखो नामांकित चित्र ऐसा बना देना, तो खुला हुआ रंध्र तो आप ऐसा बना दोगे और बंद रंध्र ऐसा बना दोगे, ठीक है। इसके बारे में डिटेल आपसे पूछा नहीं है तो डिटेल आपको क्वेश्चन का आंसर लिखना नहीं है, ठीक है। वैसे ये क्वेश्चन क्या है कि रंध्रों के खुलने और बंद होने की प्रक्रिया को चित्र द्वारा समझाना है, लेकिन आपसे केवल चित्र पूछा है तो आप जो पीले वाला पूरा स्ट्रक्चर है ये द्वार कोशिकाएं होती हैं, ठीक है, और जो बीच वाला जो पोर्शन होता है आपका ये रंध्र छिद्र होता है। इसके अलावा जो यहाँ पर जो ये पॉइंट जो डॉटेड डॉटेड गोल गोल से दिखाई दे रही है ये हरित लवक होती है, ठीक है। ये तीन चीज़ ही मेंशन करना था, एक खुला बनाना था ना, एक बंद करना था, बस आपको और कुछ लिखना ही नहीं था, ऐसे ही आपको चित्र बनाना होता है। चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला जो क्वेश्चन है आपसे क्या पूछा गया है, मानव मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग कौन सा है और उसके कार्य कौन सा है, उसका कार्य क्या है, ये आपसे पूछा है, कार्य क्या है ये बताना है आपको। देखो मानव मस्तिष्क का जो सबसे बड़ा भाग है ना उसको हम सेरेबियम बोलते हैं, सेरिब्रम। अगर मैं लिखना चाहूँ तो ऐसे लिख देता हूँ, सेरिब्रम, ठीक है, इस तरह से सेरिब्रम लिखते हैं। अगर इसको हम इंग्लिश में लिखना चाहें तो इसका भी इंग्लिश स्पेलिंग भी आप जानते हैं अच्छी तरह से, तो इसको हम सेरिब्रम बोलते हैं। अब इसमें दूसरी चीज़ क्या बोली गई है, इसमें दूसरी चीज़ पूछी गई है आपसे कि उसका कार्य क्या है, तो इसका कार्य जो है आपका जो ऐच्छिक मांस मांसपेशियां हैं ना, ऐच्छिक मांसपेशियां जो हैं उनको क्या करता है, नियंत्रित करता है। बस ये आपको लिख देना था, तो दो अंक आपको मिल जाते। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। On what factor does the resistance of a conductor depend. बहुत इजी क्वेश्चन है, सभी को पता है कंडक्टर जो है, चालक जो है वो किस पे किस पे डिपेंड करता है। तो चालक का प्रतिरोध जो है, पहली बात तो मैं बताऊं, सबसे पहले क्षेत्रफल आप लिख सकते हैं अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल पर, उसके बाद में जो है टेम्परेचर यानी तापमान पर, उसके अलावा जो है चालक के प्रतिरोध पर, उसके अलावा जो है आपका जो है चालक की लंबाई पर, ठीक है ना, प्रतिरोध चालक की लंबाई पर। तो इस तरह से हम ये तीन चार फैक्टर्स जो है लिख सकते हैं। चालक का क्षेत्रफल है, लंबाई है और उसकी प्रतिरोधकता भी है, रेजिस्टिविटी पे भी डिपेंड करता है। इसके बाद देखिए <clears throat> नेक्स्ट जो है प्रकाश के विक्षेपण से आप क्या समझते हैं और स्पेक्ट्रम के किस रंग का विचलन सबसे कम होता है और किसका सबसे अधिक होता है, आपको अलग-अलग बताना है। देखो प्रकाश के विक्षेपण से क्या समझते हैं, तो प्रकाश का विक्षेपण, विक्षेपण क्या होता है, इसको वर्ण विक्षेपण के नाम से भी जाना जाता है। जब सूर्य की प्रकाश किसी प्रिज्म से गुजरती है ना, तो वहां पर क्या है, अपवर्तन के पश्चात जो है, जो आपका जो किरणें बाहर निकलती हैं, तो श्वेत प्रकाश जो प्रिज्म से जब निकलता है तो वो सात रंगों के समूह में जो है बट जाता है, और श्वेत प्रकाश को अपने सात रंगों में विभक्त होने की प्रक्रिया ही वर्ण विक्षेपण कहलाती है। बस इस तरह से लिख दोगे, साधारण शब्दों में लिखना है, बुक की बातों को रटना नहीं है, ठीक है। ये चीज समझ में आ गई। अब स्पेक्ट्रम के किस रंग का विचलन सबसे कम होता है, तो अगर हम बात करें तो लाल प्रकाश की किरण जो है ये सबसे कम विचलन करती है, तो लाल जो है हमारा कम हो जाएगा और बैंगनी जो है हमारा अधिक हो जाएगा, बैंगनी, ठीक है। तो ये हमारे पास आंसर हो गया। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर जो है कोई विद्युत मोटर 220 वोल्ट जो है आपको लेती है, विद्युत स्रोत से जुड़ी हुई है, 5 एम्पियर विद्युत धारा लेती है और मोटर द्वारा 2 घंटे में उपयुक्त ऊर्जा का आपको मान निकालना है। ये थोड़ा सा क्वेश्चन आपको दिया गया है, जो ये डेफिनेटली आपको थोड़ा सा मेहनत करवाने वाला है। इसमें जो है आपको दो बार स्टेप फॉलो करने पड़ेंगे। आपको दिया क्या गया है, आपको दिया गया है वी दिया गया है, तो वी कितना दिया गया है, तो आपको वी दिया गया है दो, दो सौ बीस वोल्ट, आई करंट आपको दिया गया है 5 एम्पियर और मोटर में टाइम कितना दिया गया है, टी दिया गया आपको 2 घंटे। तो सबसे पहले हमें एक फॉर्मूला याद होगा, अगर आपको याद नहीं है तो पावर का जो फॉर्मूला होता है वो होता है आई इंटू वी करंट के हिसाब से। तो अगर मैं आई इंटू वी निकालूँ तो मेरे को आई कितना दे रखा है 5, तो मैं 5 लिख लूँगा। इंटू में आपका वी कितना दे रखा है 220, तो इसको 220 लिख लूँगा, इसको गुणा करूँगा तो ये हमारे पास में आ जाएगा ग्यारह सौ, ग्यारह सौ, ठीक है। अब पावर जो होता है हमारा वाट में होता है, वाट लिख दो हिंदी में या फिर डब्ल्यू से लिख दो, ठीक है। पावर निकाल दिया। अब इसने क्या बोला है, मोटर द्वारा 2 घंटे में उपयुक्त। अब हमारे पास तो वाट निकल गई कि कितनी वाट की हम एनर्जी कंज्यूम कर रहे हैं। अब हम 2 घंटे में 1100 वाट को निकाल लेंगे, तो हमारे पास जो एनर्जी कंज्यूम होता है वो होती है पावर, जितना हम पावर यूज़ कर रहे हैं और जितने घंटे के लिए यूज़ कर रहे हैं, यानी एक बल्ब में जला रहा हूँ तो कितने वाट का है और कितने घंटे जलाया तो एनर्जी कंज्यूम निकल जाएगी। इसी हिसाब से हमारा यूनिट जो घरों की यूनिट निकलती है। समझ में आया? समझ में आया? बिजली का बिल जो है इसी फॉर्मूले से निकलता है कि हमने कितनी पावर अपने घर में यूज कर रहे हैं और कितने घंटे उसको यूज कर रहे हैं, ठीक है। आप कुछ भी नहीं जलाते हो तो जानते ही हो आपका पावर जो है नहीं आता। जब तक आप कुछ जलाओगे, कितने घंटे जलाओगे उसे निकाल देंगे। तो पावर हमारे पास कितना है, तो पावर है ग्यारह सौ इंटू में टाइम कितना है, तो टाइम मेरे को दे रखा है इसने 2 घंटे, तो इसको 2 से गुणा कर दूंगा। अब यहाँ पे वाट जो हो जाएगा ये हो जाएगा 2200, ठीक है। 2200 क्या हो जाएगा ये वाट घंटा, वाट आवर, ठीक है ना भाई, ये वाट है और ये आवर है, तो वाट आवर हो गया। अब वाट आवर को मैं जो है इसको सिंपली क्या कर सकता हूँ, किलो वाट घंटा में भी कर सकता हूँ, के डब्ल्यू एच में कर देंगे तो के डब्ल्यू एच में क्या होता है, तो बाईस सौ बटे में एक हज़ार, ये हो गया के डब्ल्यू एच। आप चाहे तो यहाँ तक भी आपका आंसर सही था, लेकिन के डब्ल्यू एच निकालना आना चाहिए, कभी कभी पूछता है के डब्ल्यू एच में निकालो। तो यहाँ पे एक जीरो से एक जीरो, एक जीरो से एक जीरो कट गया। अब बाईस को दस से डिवाइड करोगे तो two point two kilo watt per hour, sorry kilo watt hour जो है इसका आंसर आएगा। तो एनर्जी जो हमारी आई वो two point two kilo watt घंटा आई, ठीक है। तो ये हमारे पास में आंसर हो गया। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला जो क्वेश्चन पूछा गया, समजात और समरूप अंगों में जो है अंतर बताने। समजात अंग क्या होते हैं? तो समजात अंग को हम इस तरह से कह सकते हैं, वे अंग जो उत्पत्ति और संरचना में समान होते हैं और कार्य उनके भिन्न भिन्न होते हैं, समजात कहलाते हैं। समरूप अंगों की बात करें तो वे अंग, वे अंग जिनके कार्य तो समान होते हैं, देखने में भी समान लगते हैं, लेकिन उत्पत्ति और संरचना जो है अलग अलग होती है, ठीक है। बस इस तरह से बता दोगे, इसमें मनुष्य आ जाएगा, समजात में मनुष्य आ जाएगा, मेंढक आ जाएंगे, ठीक है, और इसमें कीट के पंख हो जाएंगे, समरूप में कीट के पंख हो सकते हैं, चने के पौधे के और मटर के तान हो सकते हैं, ये सब होते हैं। इसके बाद जो है आपका नेक्स्ट है, क्या होता है जब हैपन, क्या होता है भैया, व्हाट हैपन, यहाँ पे ये पूछा है सोलहवें क्वेश्चन में। तो देखिए पहला क्वेश्चन जो पूछा गया है, व्हाट हैपन जब जिंक को सल्फ्यूरिक अम्ल से अभिक्रिया करते हैं। तो भाई जिंक को जब हम H H two S O four के साथ जब हम अभिक्रिया कराते हैं तो हाइड्रोजन गैस मुक्त होती है। हम चाहें तो जेड एन ऐसे लिख सकते हैं, जेड एन प्लस में H two S O four. मैं डायरेक्ट आपको केवल बता रहा हूँ, अभिक्रिया अगर हम ऐसे कराएंगे तो हमारे पास Z N S O four यानी जिंक सल्फा जल, हाँ जिंक सल्फेट और आपका हाइड्रोजन गैस जो है मुक्त हो जाएगी, ठीक है। इस तरह का आपका रिएक्शन होगा, बैलेंस की बात नहीं कर रहा मैं। एथेनोइक अम्ल और एथेनॉल से अभिक्रिया, एथेनोइक अम्ल और एथेनॉल की अभिक्रिया। तो सबसे पहले जब मैं एथेनॉल को एथेनोइक से एथेनॉल जो है मैं लिख दूं, एथेनॉल का फॉर्मूला जो हो जाएगा आपका C H three C O O H plus में, अब मैं इसको एथेनॉल को एथेनोइक से कराऊं तो C two H five O H, ठीक है। इससे अगर मैं दोनों को इसको अभिक्रिया कराता हूं तो मेरे पास जो प्रोडक्ट बनेगा वो मेरे पास जो concentrated H two S O four के साथ में प्रेजेंस में कराएंगे, concentrated H two S O four के प्रेजेंस में कराएंगे। चाहे तो आप अगर नहीं भी लिखते हैं तो एग्जामिनर आपका नंबर नहीं काटेगा, क्योंकि एक नंबर का क्वेश्चन नहीं है। तो यहाँ पर जो हमारे पास बन जाएगा वो बन जाएगा C H three C O O C two H five plus में आपका एच टू ओ, यानी कि यहाँ पर जो है ये आपको देख रहा है और ये ये आपको जल मिल रहा है, ठीक है। इसको रिएक्शन कराया तो हमने इसको जल मिल रहा है और साथ ही साथ में आपको जो है स्वीट स्मेलिंग का एक ईस्टर मिलेगा जिसको हम इथा, इथाइल एथेनॉल एथ, एथेनोएट बोलते हैं, एथेनोएट, हाँ यस एथेनोएट बोलते हैं, ठीक है। तो इसका जो हमें इथाइल एथेनोएट मिलेगा प्लस में जल मिलेगा। इसके बाद जो है आपसे क्या पूछा गया, एथेनोइक अम्ल की कर ली, जिंक की कर ली, प्लास्टर ऑफ पेरिस की अगर हम जल से अभिक्रिया कराएं तो क्या होगा, plaster of plaster of Paris का जो फॉर्मूला होता है वो होता है आपका C S O four dot five जो है H two S O four जो है आपका H sorry S O four नहीं, हाँ आपका जल है ना, तो पॉइंट फाइव जो है आधा आपका जल लग जाएगा इसमें, ठीक है, पॉइंट फाइव जो है आपका जल लग जाएगा। और जो ये आप देगा वन बाई टू भी लिख सकते हो आप इसकी जगह पे। तो यहाँ पर जो है आपको ये हो जाएगा, इसको हम अगर हम वाटर से करते हैं तो ये हो जाएगा आपका एच टू ओ, ठीक है, एच टू ओ से क्रिया कराते हैं तो इसका हमारे पास जो ये आ जाएगा, इसको हम क्रिया कराएंगे प्लास्टर ऑफ पेरिस को, तो ये आ जाएगा मेरे पास में जिप्सम बन जाएगा। क्या बनेगा, C A S O four two H two O, ये जिप्सम जो है बन के दे देगा, ठीक है। बस यही हमारा आंसर है, जिप्सम बन जाएगा C S O four two H two O. इसके बाद जो है नेक्स्ट पार्ट में क्या बोला है इसने, plaster of Paris react with water, तो हमने कर दिया। विस्थापन अभिक्रिया क्या है, उदाहरण सहित आपको समझा देना है। इसके बाद में what is display, butane के साथ आप कितने समान वही चित्रित कर सकते हैं, ब्यूटेन के साथ आप कितने समावयी, अच्छा आइसोमर्स, समावयी थोड़ा सा यार ये हिंदी में कभी कभी कंफ्यूजन हो जाए। आइसोमर्स ऑफ ब्यूटेन आप जो है कितने ड्रॉ कर सकते हैं, ये आपसे पूछा गया है। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। इसके बाद में दो रिएक्शंस दे रखी है, इनको बैलेंस करना है, दो नहीं तीन दे रखी है आपको। पहला रिएक्शन ये है, दूसरा ये है, तीसरा ये है। मेंडल द्वारा यहाँ पे देखिए, मेंडल द्वारा जो है प्रशिक्षण के लिए मटर के पौधों में कौन कौन से सात लक्षण जो है किए गए थे। मेंडल द्वारा प्रशिक्षण के लिए मटर के पौधों में कौन से सात लक्षण लिए गए थे, किए गए थे, टेकन लिए गए थे ना। इसके बाद जो है आपका अनुवांशिकता तथा भिन्नता, विभिन्नता से आप क्या समझते हैं, अनुषा अनुवांशिकता और विभिन्नता से आप क्या समझते हैं। मेंडल ने के अनुवांशिकता के तीसरे नियम का क्रॉस जो है आपको बनाना है। विद्युत जनित्र का नामांकित चित्र बना करके सिद्धांत और कार्यविधि जो है आपको वर्णित करना है। इसके अलावा जो है आपका इसका अगर आप चाहते हैं उसको बनाना तो जानते ही आप। नेक्स्ट जो है संगत परिपथ ज्ञात करिए। इसमें आप आपको जो है सर्किट को फाइंड आउट करना है और इसमें क्या क्या फाइंड आउट करना है, इसमें आपको कुल प्रतिरोध निकालना है, टोटल रेजिस्टेंस निकालना है, आरटी निकालना है और I current निकालना है, ठीक है। बहुत सिंपल सा सर्किट है, मैं ऑलरेडी करवा चुका हूँ। इसके बाद में पाँच सेंटीमीटर लंबाई का कोई बिंब जो है तीस सेंटीमीटर वक्रता त्रिज्या के किसी अवतल दर्पण के सामने जो है बीस सेंटीमीटर दूरी पर रखा जाता है। प्रतिबिंब की स्थिति, प्रकृति और आकार बताइए, ये भी क्वेश्चन मैं करा चुका हूँ। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। यहाँ पे जो है दूरदृष्टि दोष से क्या समझते हैं आप, इस दोष के कारण और संशोधन यानी निवारण बताने हैं। उस पदार्थ का नाम बताइए जो क्लोरीन से क्रिया करके C A O C L two बनाता है। आपको फॉर्मूला याद होगा, अभी अभी मैंने बताया था। उसके बाद में है आपका यहाँ पर प्लास्टर ऑफ पेरिस का जो प्रचलित नाम पूछ लिया, जो मैंने अभी बताया था C A S O four dot point five H two O जो मैंने बताया था, ये क्या है, प्लास्टर ऑफ पेरिस है। और इसके बाद जो है नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें क्या पूछा गया है आपसे, निम्नलिखित यौगिकों का नामकरण कीजिए। तो यहाँ पर आपको देखो ये यहाँ पर कार्बन वन टू थ्री फोर और फिर ओ एच लगा हुआ है, चार कार्बन है, ध्यान रखना, इसमें चार कार्बन है, सी फोर तो आ गया, इसमें आपके कितने दो कार्बन है, ठीक है, तो इसका आपको नाम बताना है। इसके बाद आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा गया ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया और ऊष्माशोषी अभिक्रिया क्या होती है, पीतल के अवयवों के नाम आपको बताने हैं। और अवशे पीतल के जो अवयव हैं आसानी से आप बता सकते हो कि ब्रास जो है किससे बनता है। ब्रास जो है आपका मिश्र धातु है, आप अच्छी तरह से जानते हैं कि ब्रास जो है वो कौन सा धातु होता है, मिश्र धातु होता है। और मिश्र धातु जब बनाते हैं हम तो अलग अलग धातुओं के मिश्रण के द्वारा तैयार की जाती है। और आप अच्छी तरह से जानते हो कि जब हम इसके अवयव को नाम लिखते हैं तो आसानी से हम बता सकते हैं इसके दो अवयव जो कौन कौन से हैं। दो अवयव तो खैर बात होती है दो अवयव की, ऐसा जरूरी नहीं है कि दो अवयव हो ही, फिर भी जब हम कहते हैं इसमें जस्ता और तांबा, जो पीतल आपका बनता है इसमें क्या बनता है, जस्ता और तांबा, है ना। अब इसमें ये तो नहीं पूछा कि कितना जस्ता और कितना तांबा मिलाते हैं, इसलिए कोई टेंशन नहीं है, है ना। अगला जो है आपका अवक्षेपण अभिक्रिया किसे कहते हैं, उदाहरण सहित समझा देना है। उदासीन उदासीनीकरण की अभिक्रिया क्या है, इसको भी उदाहरण सहित समझा देना है, एग्जाम्पल लिखना है। क्वेश्चन पेपर थोड़ा सा लेंदी बनाने की कोशिश की गई है। इंद्रधनुष कैसे बनता है मैंने बता रखा है। सूर्योदय सूर्य और तथा सूर्यास्त के समय सूर्य जो है रक्त ला, रक्ताभ क्यों प्रतीत, यानी लाल, बहुत ज़्यादा लाल क्यों प्रतीत होता है। प्रकाश वायु के, वायु से 1.5 अपवर्तांक जो है के प्रकाश के कांच में प्रवेश करता है। कांच में प्रकाश की चाल क्या होगी यदि वायु में प्रकाश की चाल जो है three into ten to the power eight metre per second हो, तो आपको निकाल देना, अपवर्तांक आपको दे रखा है। इसके बाद में विद्युत सामर्थ्य यानी शक्ति को परिभाषित कर देना है, मात्रक लिख देना है, फ्लेमिंग का वामहस्त नियम लिख देना है। दो चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं एक दूसरे को प्रतिच्छेद क्यों नहीं करती, सिंपल क्वेश्चन है। मानव नेत्र की सामान्य दृष्टि के लिए दूर बिंदु और निकट बिंदु नेत्र से कितनी दूरी पर होते हैं, तो एक होता है आपका दूर बिंदु जो होता है ये अनंत होता है, अनंत होता है, ठीक है, और निकट बिंदु जो है पच्चीस सेंटीमीटर होता है, ध्यान रखना। इसके बाद जो है आपका अनंत। इसके बाद जो है आपका निम्नलिखित का आपको जो है चित्र बनाना है ना, इसमें मानव उत्सर्जन तंत्र है और अमीबा के पोषण जो होती है वो आपको बतानी है। निम्न पर टिप्पणी लिखनी है, फॉसिल्स पे जीवाश्म है और डबल फर्टिलाइजेशन द्विसंकरण है आपका, परागण पॉलिनेशन है और कायिक प्रवर्धन वेजिटेटिव प्रोपगेशन है। उसके अलावा जो ये सारे के सारे नोट्स मैंने ऑलरेडी नोट्स जो है हमने साइंस के प्रोवाइड कर रखे हैं, आप देखते नहीं हो या आप अपना जो है डाउनलोड नहीं करो, वो भी पीडीएफ दे रखा हूँ मैंने, पीडीएफ दे रखा है नोट्स के, अगर आप ये डाउनलोड कर लेते हैं तो आपको ना ये सारे क्वेश्चंस के आंसर उसमें मिलेंगे देखने को। निम्नलिखित में क्या अंतर है, स्वपोषी क्या होते हैं, विषमपोषी क्या होते हैं, सारे आंसर वहाँ पे दिए गए हैं। और जो है द्विखंडन क्या होता है, बहुखंडन क्या होता है। तो इस तरह का ये प्रश्न पत्र आपका आया था। आशा करता हूँ मैंने जो सॉल्यूशंस बताए आपको समझ में आए होंगे और ये पेपर आप देख सकते हैं। इस तरह की आपको तैयारी करनी होगी अपने एग्जाम में, किसी भी तरह के क्वेश्चंस आ सकते हैं। ये जहाँ पे हुआ था मैंने आपको बता दिया। Thank you very much, have a good day.